उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि शिक्षकों का सम्मान देश की वर्तमान और भावी पीढ़ी का सम्मान है।
और डेरा बाराबंकी से सुश्री सरिता।
बच्चों में मानवीय संवेदनाओं को जागृत करना ही एक शिक्षक का परम दायित्व है।
इन सभी प्रधानाध्यापकों के लिए एक बार जोरदार तालियाँ।
उन्होंने कहा कि शिक्षण कला में नए नए अनुसंधान करने होंगे। विद्यार्थियों को उबाऊ कक्षाओं से उबार कर कैसे मनोरंजक शिक्षा की ओर ले जाया जा सकता है, शिक्षकों को इसका ध्यान रखना होगा।
प्रशस्ति पत्र, टैबलेट और एक लाख रुपए की धनराशि।
मुख्यमंत्री शनिवार को गोमती नगर विस्तार में स्थित प्रतिष्ठित शिक्षण संस्था सीएमएस में शिक्षक सम्मान समारोह को संबोधित कर रहे थे।
हमारे देश का, प्रदेश का उज्जवल भविष्य इनके हाथों में।
योगी ने सीएमएस के संस्थापक डॉक्टर जगदीश गांधी की स्मृतियों को नमन करते हुए उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित की।
सभी के लिए जोरदार तालियाँ। आज बहुत से मेधावी छात्र।
सीएम ने सीएमएस की संस्थापिका और चेयरमैन डॉक्टर भारती गांधी की भी इस बात के लिए प्रशंसा की कि उन्होंने डॉक्टर जगदीश गांधी जी के साथ अलीगढ़ से आकर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में इस विशाल वटवृक्ष को रोपने का कार्य किया। कहा कि आज यह वटवृक्ष हजारों विद्यार्थियों को अपनी छाया प्रदान कर रहा है।
कक्षा दो के राजवीर और इसके बाद निपुण विद्यालय के प्रधानाध्यापकों को सम्मानित किया जाएगा।
मुख्यमंत्री ने कहा कि डॉक्टर भारती गांधी ने सीएमएस को प्रदेश का प्रतिष्ठित शिक्षण संस्था बनाया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि जगदीश गांधी विपरीत परिस्थितियों में भी हार न मानने वाले व्यक्ति थे।
सुश्री मधु यादव, गोसाईगंज, लखनऊ।
सीएम ने डॉक्टर जगदीश गांधी और अपने संबंधों की चर्चा भी की। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि शिक्षकों का सम्मान हमारे वर्तमान और भावी जीवन का सम्मान है।
इरवा उन्नाव से श्री प्रदीप सोनकर जी।
जो देश के भविष्य का निर्माण कर रहे हैं, उनका सम्मान करना अपने आप में सम्मान का विषय है।
सिकंदरपुर उन्नाव से सुश्री आरती अंजलि
उन्होंने कहा कि शिक्षण व्यवस्थाओं से जुड़ी समस्याओं का समाधान कठिन परिश्रम है।
और डेरा बाराबंकी से सुश्री सरिता।
परिश्रम से ही हमें अंत करण की खुशी मिलती है।
इन सभी प्रधानाध्यापकों के लिए एक बार जोरदार तालियाँ।
सीएम योगी ने अपने विद्यार्थी जीवन की भी चर्चा करते हुए कहा कि छोटी छोटी लोकोक्तियों के माध्यम से हमें शिक्षा को मनोरंजक बनाना होगा। बच्चों को स्वस्थ प्रतिस्पर्धा के लिए तैयार करना होगा, साथ ही उनकी क्षमताओं का भी ध्यान रखना होगा। बच्चों के साथ जबरदस्ती न हो, इसके लिए हमें धीरे धीरे उन्हें प्रतिस्पर्धा के लिए तैयार करना होगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि सीएमएस के पास एक अनुभवी लीडरशिप है।
गाजियाबाद की हाई स्कूल के लिए निष्ठी शर्मा,
हजारों परिवार अपने बच्चों को बेझिझक सीएमएस में भेजते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि यहाँ जो शिक्षा दी जाएगी वो उनके बच्चों के उज्जवल भविष्य का निर्माण करेगी। उन्होंने कहा कि ये अच्छी बात है कि हम अपने बच्चों को आईएएस और आईपीएस बनाएं, मगर उससे भी ज्यादा जरूरी है कि हमारे बच्चे एक अच्छे राष्ट्रभक्त नागरिक बनें।
एक लाख की धनराशि, टैबलेट, स्वर्ण पदक और प्रशस्ति पत्र रिधिमा कटियार इंटर गाजियाबाद से
हमें बच्चों में मानवीय संवेदनाओं को जागृत करना है।
पदक, प्रशस्ति पत्र, टैबलेट और एक लाख रुपए की धनराशि।
मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम के लिए सीएमएस प्रबंध समिति का आभार जताया। साथ ही ये उम्मीद भी जताई कि सीएमएस से निकले छात्र छात्राएं देश दुनिया में अपनी प्रतिभा का प्रभाव पैदा करेंगे।
हमारे देश का, प्रदेश का उज्जवल भविष्य इनके हाथों में है।
इस अवसर पर सीएमएस के शिक्षक शिक्षिकाएं और प्रबंध समिति से जुड़े पदाधिकारी उपस्थित रहे।
लखनऊ के चंद्रांश राय हाई स्कूल की परीक्षा में।